Hello everyone, welcome to my channel, मैं हूँ स्रिस्टी और आज से हम शुरू करने वाले हैं साइन्स तो सबसे पहले हम लेकर चलेंगे चैप्टर नमबर वन फॉम प्लास इक्स जिसका नाम है फूट वेर डास इट कम फ्रॉम यानि की खाना जो हम खाते हैं वो आता कहां से है बिसिकली यह चैप्टर है पूरा फूट पे बेस्ट है और मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैं वन वाई वन लाइन करके तो इससे नहीं पढ़ाऊंगी जो भी important चीज़े हैं मैं बहुत short chapter में explain कर दूँगी जिससे कि क्या होगा कि जब आप exam देने जाएंगे उससे पहले फड़ा परसे आप एक short view देख सकते हैं पूरे chapter का ठीक है तो important बात जो है वो यह है कि importance क्या है food की हम खाना क्यों खाते है because food gives us energy to do work, grow and maintain our health ठीक है उसके बाद क्या करती है यह क्यों और क्या reason है कि हमें nutrition लेना चाहिए because it helps repair and build our body हम खाना नहीं खाएंगे तो बहुत कमजोर हो जाएंगे एनरजी हमारे पास नहीं रहेगी तो यह सब चीज़ें जो है देखनी पड़ेंगी इसलिए हम क्या करते हैं खाना खाते हैं ठीक है तो यहाँ पर आपको यह दिया गया यह rice की photo इसमें यहाँ कुछ बहुत important कुछ भी नहीं है उपर चलते हैं कुछ activities दी गई हैं जिससे की बस पता करना है इसमें है क्या क्या खाने में जो हम खा रहे हैं बात जो important है वो हमारी यह है कि food materials और sources यह important चीज हमारे सामने आई है कि हम जो खा रहे हैं उसमें क्या-क्या ingredients है और क्या-क्या sources हमें मिल रहे हैं इस बारे में हम बात करेंगे ठीक है तो पहले तो यह बताओ sources क्या है food के food कहां से मिलता है हमे food मिलता है हमें plants से और animals से ठीक है और plants से हमें क्या मिलता है foods मिलते है vegetables मिलती है grains मिलते है pulses मिलती है औ एक्जांपल चिकन फिश, काउ कामिल्क, हनी इससे मिलता है वीस से अब यहां पे आपको एक प्लांट दिया गया आप देखें यह बढ़ियाय सा अच्छा सा प्लांट लग रहा है अब यहां पर आपको सबकुछ वो हमारा root system है, हम सब कुछ ही खाते हैं, plant में मतलब कि उसका floor भी खाते हैं, fruit भी खाते हैं, stem leaf सब कुछ खाते हैं, तो हमें पता होना चाहिए जो हम खा रहे हैं वो है क्या, है ना, तो मैं आपको बताऊंगी इस में, बागी आपने चाटर में ये दिया गया है, कि food variety जो होत स्टेम किसना भाते हैं स्ट्य के सब्कारण का पोटैटो का और शुगर केन लीप्स ठीम के लावा के लावा क्वोम त convenience आर भी पत्यां औशी है काली फ्लॉर लिए। दिछना में ही क्या होती हैं फूल या सबजीया में हमारे होते हैं ho उध्लॉर शीट्ट्ट्स क्या होते हैं कम छो प्ल्स हैं सब सीट्स हैं यह हमारी सर चीज़ इनिमल प्रोडक्स परिया आते हैं एनिमल्स से भी हमें काफी कुछ मिलता है जरूरी नहीं कि आप मांस खा रहे हो तो वही एक चीज है कि जो है नॉन्वेज है तबी ये क्या है ये हमें भी है ये एक पूरा चाता बना हुआ है इससे हमको क्या मिल ला है हनी ठीक है ये सोसर प्रोटीन आपकी दे दिये मौंग तो प्रांट से ही मिलती है हमको एनिमल्स से हमको जो मिलता है वो है बटर चीज कर्ड, milk प्रोड़क्त से है, मीट और एक्स मिलते है जो नो इस खाते है उनके लिए चिकिन फिश मतन हानी हमें वीज से मिलता है जो कि किससे बनाती है वो फ्लॉर की नेक्टर से उसके बाद तेहँ पर देख सकते हैं, कुछ लिखा हुआ है यह, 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 यह , ये, ये क्या है, सिंपल है, कर्भी-व्र्स च्वान होते हैں.. एःडिमयल्स that इत अजिक ब्लांट्स ठीक है, जासे कि काउ तक हो गया है, तक ब्लांट्स ब्लांट्स रहा है कहते है, कार्निवोर्स क्या होते हैं कार्निवोर्स वो होते हैं जो एनिमल्स खाते हैं सिर्फ एनिमल्स खाते हैं प्लांट नहीं खाते हैं ओमनिवोर्स बहुत खतरनाक होते हैं क्योंकि ये प्लांट भी खा जाते हैं और एनिमल भी खा जाते हैं यह किसी को नहीं छोडते, तो यह क्या हो गया, यह आपके तीनों चीज़ें हो गई, और इन से ही मिलके बनती है आपकी food chain, ठीक है, जिसे आप और अच्छे से पढ़ेंगे, और classes में, food chain में क्या होता है, food chain में होता है, sequence, उसमें यह बताया जाता है, a sequence that shows who eats whom in nature, कौन किसको दान खा रहा है, हम हमस्तिल खाना कहा रहे हैं, ठीक है, लेकिन कोई जैसे कि grass हो पर है, और grass हो पर हो खा भाए सकता है, और frog खा था लिए,del नने खा लिए, यह वड़ा खा लिए यह बड़ा लमबा, चलता है चलता जाता है, यह पूरी फूड चेन है, जो जिसको खा सकता अब उसे खा रहा है आजकल तो इंसान भी भही जो है चलिए छोलिए ठीक है तो इस तरीके से food chain होती है उसके बाद chapter complete हो गया food के बारे में ही है nothing new in this आप यहां की जो summary है इसे पढ़ सकते हैं जो हमने पढ़ाया मैंने अभी आपको वही सब इसमय है nothing different बात करते हैं exercise की question number first है do you find that all living beings need the same kind of food क्या आपको लगता है कि सभी living beings जो होते हैं उनको एक ही टैप खाना चाहिए होता है तो यह बिल्कुल गलत बात है इसका answer होगा no और उसके बाद आप herbivore और carnivore और omnivore इन तीनों के बारे में definition दे देंगे यह तीन टैप के food items हम लोग खाते है ठीक है उसके बाद आप में लिया question number two और question number two है आपका name five plants and their parts which we eat पांचा से प्लांट देने हैं जो हम खाते हैं सबसे पहले आप दे दीजिए wheat यह क्या है seed है carrot carrot क्या है root then you will give spinach यानि पालक पालक क्या है आपको बता है leaps है उसके बाद आप गाता है potato potato क्या है stem है फिर आप दे सकते है broccoli या फिर cauliflower यह क्या है simple है इसमें तो लिखा ही हुआ है floor तो यह क्या है आपका floor तो इस तरीके से यह पांच आपके plants हो गए जिनने बता दिया आपने क्या आप इने खाते हो और पार्ट भी बता सकने है plant products अल्राइट उसके बाद match है match the following देखेंगे आप बहुत ही simple cute सा match है यह milk और पानीर और घी यह हमें कहां से मिलता है यह सारी क्या है आपके अनिमल प्रोड़क्स है इस्पिनिश कॉलिफलोर क्या यह सब क्या है यह क्या है सारी visitables है यह second वाला मिलेगा आपका थार्ड से lion tiger यह क्या है यह क्या करते है अनिमल्स कुखाते है high rewards eat plants and plant product simple fill in the blanks पर आएंगे अब हम और देखें tiger is a क्या है tiger because it eats only meat जो केवल एनिमल्स खाता है वो क्या होता है आपका carnivore ठीक फिर हम आते हैं dear eats only plants products तो यह क्या होगा herbivore जो केवल plant product खा रहा है वो क्या होगा herbivore next है आपका parrots eat only क्या करते हैं यह इनका answer भी होगा यह plant products plant products ही खाते हैं यह ठीक है लिख लेना आप यह plant products उसके बाद आपका आता है the यहाँ आएगा milk क्या आएगा milk the milk we drink comes from cow of yellow and goats sugar कहां से मिलती है आपको very simple sugar cane यह हो गया यह बहुत अच्छा चलता नहीं है तो यह आपका हो गया अब यह तो आपको अपने आपी करने बाकिस में कोई question बचानी है तो इस तरीकी से हमारा यह chapter complete होता है it was at number one foot where does it comes from जितना चूटा मैं बता सकती जितना शौट मैं आपको बताया और फिर भी अगर आपको लगता है कि इसे और ज़दा elaborate करके बताना चाहिए यह आपको कोई problem होती है तो please comment में बताएगे thank you so much bye